नमस्ते, उपस्थित हूँ एक नया वीडियो लेकर। आज मैं आप लोगों को प्राइवेट बैंक और सरकारी बैंक कौन-कौन से हैं उन्हीं के बारे में बताने वाला हूँ। क्योंकि अगर आप पैसे जमा करते हैं तो आपको ये भी पता होना चाहिए कि आपका जो बैंक है वो प्राइवेट में है या सरकारी में है। तो आइए हम आपको बताते हैं कुछ लिस्ट। देखिए, अगर मैं बैंक की बात करें तो अभी भारत में फ़िलहाल 12 आपका सरकारी बैंक है और 21 प्राइवेट बैंक है। 2020 में ये सरकारी बैंक 20 था, जिसे आठ बैंकों को मर्जर करके 12 बैंक बना दिया गया है। तो मैं जो वही अभी आपको सरकारी बैंकों का लिस्ट बताऊंगा, इसमें तो मैं 12 सरकारी का तो बताऊंगा ही, साथ में बगल में मैं आपको जो बैंक मर्जर किया गया है 2020 में सरकारी बैंकों में जो आठ बैंकों को, उसका भी मैं आपको लिस्ट बताऊंगा और फिर आपको प्राइवेट बैंकों का भी लिस्ट दूँ बताऊंगा। तो इससे आपको पता चल जाएगा कि आपका जो पैसा है वो किस बैंक में, प्राइवेट बैंक में है या सरकारी बैंकों में है। तो चलिए सबसे पहले हम आपको बताते हैं सरकारी बैंकों के बारे में। देखिए, सबसे पहला बैंक है Punjab national bank. Punjab national bank में का जो मर्जर हुआ है वो यूनाइटेड बैंक के साथ हुआ है 2020 में। दूसरा जो सरकारी बैंक है वो है इंडियन बैंक। इंडियन बैंक का जो मर्जर हुआ है वो इलाहाबाद बैंक के साथ हुआ है। तीसरा है स्टेट बैंक ऑफ इंडिया, जो कि बहुत ही फेमस है, भारत में चौंतीस परसेंट इसका हिस्सेदारी है। ये बहुत ही सब बड़ा सरकारी बैंक है भारत का। चौथा चलते हैं केनरा बैंक। केनरा बैंक में जो मर्जर हुआ है वो सिंडिकेट बैंक का मर्जर हुआ है। पांचवा है union bank of India. Union bank of India में जो मर्जर हुआ है वो दो बैंकों का मर्जर हुआ है, उसमें आंध्रा बैंक और कॉरपोरेशन बैंक, ये दोनों बैंकों का मर्जर हुआ है यूनियन बैंक ऑफ इंडिया में। छठा बैंक जो है वो इंडियन ओवरसीज बैंक है। इस बैंक में कोई भी बैंकों का फ़िलहाल मर्जर नहीं हुआ है। उसके बाद जो सातवां बैंक है वो है यूको बैंक। आठवां जो बैंक है बैंक ऑफ महाराष्ट्र है। नौवां जो बैंक है पंजाब एंड सिंध बैंक है। दसवां जो बैंक है वो बैंक ऑफ इंडिया है। और ग्यारहवां जो बैंक है वो सेंट्रल बैंक ऑफ इंडिया है। और बारहवां जो लास्ट बैंक है वो बैंक ऑफ बड़ौदा है। इस बैंक में देना बैंक और विजया बैंक, ये दोनों बैंकों का मर्जर हुआ है। तो इस तरह से बारह बैंक आपका सरकारी बैंक हुआ। और अब हम प्राइवेट बैंक की बात करेंगे तो सबसे पहला जो प्राइवेट बैंक है वो लगभग में भारत में अभी प्राइवेट बैंक वो इक्कीस प्राइवेट बैंक है। तो सबसे पहला प्राइवेट बैंक है Axis bank, Bandhan bank, Dhanlaxmi bank, H D F C bank, I D I B I bank, I C I C I bank, Kotak Mahindra bank, Yes bank, C S B bank, city union bank, D C B bank, federal bank, I D F C first bank, IndusInd bank, Jammu and Kashmir bank, Karnataka bank, Karur Vysya bank, Nainital bank, R B L bank, South Indian bank, Tamil Nadu mercantile bank. इस तरह से ये 21 बैंक आपका प्राइवेट बैंक हुआ। अगर इस 21 बैंक में अगर आपका पैसा है तो आप समझिए कि आपका जो पैसा है वो प्राइवेट बैंक में है। और इस 21 बैंक को छोड़ करके आपका पैसा अगर किसी दूसरे बैंक में है तो समझिए आपका पैसा सरकारी बैंक में है। लेकिन अगर आपका पैसा सरकारी बैंक में है या प्राइवेट बैंक में है तो आपको बिल्कुल भी घबराने की ज़रूरत नहीं है। अगर प्राइवेट बैंक में आपका पैसा है तो ऐसा नहीं है कि प्राइवेट बैंक में पैसा है तो आपका अनसेफ है, वो भी सेफ है। जितने भी बैंक भारत में कार्य करती है वो सारा आरबीआई के अंडर में रहता है। इसलिए अगर आपका पैसा सरकारी बैंक में है या प्राइवेट बैंक में है तो आपको बिल्कुल भी घबराने की ज़रूरत नहीं है, आपका पैसा बिल्कुल भी सेफ है। तो यही था कुछ प्राइवेट बैंक और सरकारी बैंकों के लिस्ट के बारे में कि आपको पता होना चाहिए कि आप जो पैसे जमा करते हैं या पैसे निकालते हैं या आपका जो अकाउंट है वो किस बैंक में है, वो प्राइवेट में आता है या सरकारी में आता है। आशा करूंगा ये वीडियो आपको पसंद आया हो। अगर ये वीडियो पसंद आया हो तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, वीडियो को लाइक कीजिए और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करना ना भूलिए। धन्यवाद।